अगर दिन की शुरुआत tasty, Healthy, झटपट बनने वाले नाश्ता के साथ हो, साथ ही नाश्ता बहुत ही कम ऑयल में बना हो, तो बात ही क्या दिन बन जाता है। तो चलिए ऐसी ही रेसिपी आज बनाते हैं। सबसे पहले एक बोल लेना है, इसमें आधा कप सूजी डाल दें। सूजी मोटी या बारीक कोई भी ली जा सकती है। इसमें वन फोर्थ कप दही डाल दें। मैंने यहाँ पर हल्के खट्टे दही का इस्तेमाल किया है, बहुत ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेना है। दही को अच्छे से सूजी में मिक्स कर देना है और उसके बाद ना आपको इसमें डालना है पानी। तो पानी ना थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि जो बैटर है ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला, इसलिए पानी थोड़ा थोड़ा डालें और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करें। ये जो रेसिपी है आप इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए बनाकर भी उन्हें दे सकते हैं, बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी। अब बैटर हो चुका है तैयार, तो बैटर को ना हम ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि इसे सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए। अब 10 मिनट बाद मैंने इसे ओपन किया है और सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब इसमें डाल दें आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ एक प्याज, साथ में डाल दीजिए थोड़ा सा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। इसमें हम डाल देंगे यहाँ बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर के शीट्स मैंने हटा दिए हैं। अब इसमें एक हरी मिर्च बारीक कट करके डालें, थोड़ा सा हरा धनिया डाल दें। इसमें अगर आप और भी कोई सब्जी डालना चाहते हैं जैसे पालक या पत्ता गोभी तो उसे भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह सब्जियों को इसमें मिक्स कर देंगे। और अब यहाँ मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी और, क्योंकि मुझे जो बैटर है ना वो थोड़ा गाढ़ा लग रहा था। पानी को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। सब्जियों से भरपूर Healthy tasty नाश्ता ये तैयार होगा। अब बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है, तो मैंने इसमें आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाला है, यानी कि खाने वाला मीठा सोडा, और इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे जिससे ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाएगा। और अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। ये थोड़ा सा सोडा डालने से ना क्या होगा, नाश्ता एकदम स्पॉन्जी बनेगा और बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो अब बैटर तैयार है, तो यहाँ गैस पर एक पैन रख दिया है। इसे हल्का सा ऑयल लगाकर चिकना करेंगे। इस रेसिपी के लिए बहुत ज़्यादा ऑयल या घी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अब जो सूजी का बैटर हमने तैयार किया है सब्जियां डालकर, उसे इसमें डालेंगे और इस तरीके से गोल गोल फैलाएंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है इसे और बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं करना है। तो यहाँ मैंने मीडियम साइज़ का इसे बनाया है। अब मैंने चीज़ लिया है और इस तरीके से तोड़कर इसके अंदर मैंने चीज़ रख दिया है। अब यहाँ मैंने इसके ऊपर लगा दी है ये शेज़वान चटनी। आप पिज़्ज़ा सॉस या टमाटो सॉस कुछ भी यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। इसके ऊपर मैंने थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल दिया है और ये पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल दी है। अगर आपके पास ये ना हो तो केवल चाट मसाला इसके ऊपर डालें। और अब फिर से वो सूजी और वेजिटेबल वाला बैटर हम इसके ऊपर डाल देंगे। जो चीज़ है उसे अच्छे से कवर कर देंगे। और अब इस तरीके से बैटर डालने के बाद आप इसे कवर करें और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे लगभग डेढ़ दो मिनट के लिए एक तरफ से सिकने दें।
जब ये थोड़ा सा सिक जाएगा ना तो ऊपर से ड्राई हो जाएगा। तो आप इसके ऊपर कुछ ड्रॉप्स ऑयल की डालें और इसे पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लीजिए। ये देखिए नीचे से बहुत ही बढ़िया सा कलर आया है, अच्छे से ये सिक चुका है। अब इसे ढकने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अब आप इसे हल्का हल्का दबा दबा कर सेक लें। तो ये नीचे से भी सिक गया है, आपको इसे पलट कर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से ये तैयार है। इसे अब हमें निकाल लेना है और सारा नाश्ता आपको इसी तरह बनाकर तैयार कर लेना है। वैसे तो इस रेसिपी को बनाना बहुत आसान है, झटपट ये बन जाती है। इसे बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन जितना समय बनाने में लगा है ना उससे भी कम समय खाने में लगेगा, क्योंकि इतनी tasty है कि घर के सारे सदस्य इसे झटपट चट कर जाएंगे। मैंने आपको इसे काट कर भी दिखाया है, अंदर तक बहुत अच्छे से पकी है। रेसिपी अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करें।